Hello everyone, welcome to the class guys. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी बच्चे बहुत अच्छे होंगे। आज हम इस वीडियो में optical instrument, microscope, simple microscope, compound microscope, telescope, इनको बढ़िया से पढ़ने वाले हैं। एकदम बेस्ट रिवीजन होगा, लेकिन आपको डिटेल्ड वन शॉट की फीलिंग आएगी। कोई भी चैप्टर का आपको रिवीजन देखना है तो आप बस चैप्टर का नाम रिवीजन बाय Abhishek Sahu लिख के सर्च करेंगे, आपको वीडियो मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम आज इस वीडियो में पढ़ेंगे भाई Optical instrument क्या है। बड़ी सिंपल सी बात है, ऐसा कोई भी डिवाइस, ऐसा कोई भी इंस्ट्रूमेंट जो हमारी आंखों की रेंज को बढ़ा दे, उसी को हम Optical instrument कहते हैं। जैसे अभी मैं नॉर्मल अपनी आंखों से बैक्टीरिया वायरस को नहीं देख सकता ना, लेकिन माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करके बैक्टीरिया को देख सकता हूँ, तो भाई ये Optical instrument हो गया। मैं अभी अपनी नेकेड आई से मून की सरफेस को नहीं देख पाऊंगा, तो टेलीस्कोप का इस्तेमाल करके हम मून की सरफेस को क्लियरली देख सकते हैं, तो ये एक Optical instrument हो गया। तो ऐसा डिवाइस जो हमारी आंखों की रेंज को बढ़ा दे उसको हम Optical instrument कहते हैं। तो Optical instrument हमारे दो टाइप के हैं, एक है माइक्रोस्कोप जो छोटी चीज़ों को बड़ा करके दिखाता है, और दूसरा है टेलीस्कोप जो दूर लोकेटेड चीज़ों को एकदम क्लियरली बताता है। जैसे कि प्लेनेट कहाँ कहाँ किस किस पोजीशन में घूम रहे हैं, इसको ऑब्जर्व करना है तो टेलीस्कोप से हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, मून की सरफेस को क्लियरली देख सकते हैं। माइक्रोस्कोप दो टाइप के हैं, Simple microscope और Compound Microscope, दोनों को पढ़ेंगे। टेलीस्कोप दो टाइप के हैं, रिफ्रैक्टिंग जिनमें लेंस का इस्तेमाल होता है, और रिफ्लेक्टिंग जिनमें मिरर का भी इस्तेमाल होता है। रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप फर्दर दो टाइप के होते हैं, Astronomical Telescope और टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप। रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप भी दो टाइप के हैं, Newtonian telescope and Cassegrainian telescope. सभी को आराम से पढ़ेंगे, टेंशन मत लो। आगे बढ़ने से पहले आपको समझना है कि हमें दो पॉइंट पर इमेज फॉर्मेशन शो करना होता है अपने डायग्राम्स में। पहला है least distance of distinct vision, जिसको हम LDDV बोलते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि साफ साफ दिखाई देने वाली हमारी आंखों से मिनिमम दूरी पर इमेज बनानी है। देखो, लीस्ट का मतलब सबसे छोटी, डिस्टेंस का मतलब दूरी, डिस्टिंक्ट का मतलब साफ साफ, विजन का मतलब दिखाई देना, है ना। तो इसे मान के चलो मैं अपनी आंखों से इतने पास में कोई ऑब्जेक्ट रखूं तो साफ नहीं दिखाई पड़ेगा ना, लेकिन दूर लेके जा रहा हूं, अभी देखो अब एकदम मुझे क्लियर दिखाई पड़ रहा है। इसका मतलब ये कि ये दूरी जो है ये least distance of distinct vision में बोलूंगा। क्लियर है? तो इमेज हमें LDDV पे बनानी होती है। तो आप याद रखें कि जब भी आपको सबसे बड़ी इमेज बनानी हो तो उस बड़ी इमेज के लिए या LDDV के लिए जो ऑब्जेक्ट आपको रखना है ये कहाँ रखोगे? ऑप्टिकल सेंटर एंड फोकस के बीच में। बस ये बात याद रखें, ठीक है। और इंफिनिटी पे इमेज बनानी है तो ऑब्जेक्ट कहाँ रखा जाएगा? ऑब्जेक्ट रखा जाएगा ऑब्जेक्ट एट फोकस। सब चीज समझ में आ जाएंगी, लेकिन इस चीज को ध्यान में तो रखो आप, ठीक है। नोट पॉइंट याद रखिए, नियर पॉइंट, नियर पॉइंट यानी साफ दिखने वाली जो सबसे कम दूरी होती है ना हेल्दी आंखों के लिए, जो नियर पॉइंट है वो 25 सेंटीमीटर है। और फार पॉइंट यानी कि हेल्दी आंखों को कितने दूर तक का क्लियरली दिखाई देगा तो वो है इन्फिनिटी। कि भाई इन्फिनिटी मतलब बहुत लंबी डिस्टेंस, हम यहाँ से कितनी दूर तक आसमान देख लेते हैं और कितनी जो है दूर का देखना है आपको, है कि नहीं। तो हेल्दी आइज के लिए जो फार पॉइंट है वो इन्फिनिटी है और नियर पॉइंट है 25 सेंटीमीटर, मतलब 25 सेंटीमीटर की दूरी का हेल्दी आंखों को एकदम साफ दिखाई पड़ेगा। क्लियर है? चलिए ये बात आप याद रखेंगे, दो पॉइंट पे इमेज बनानी है, LDDV और इन्फिनिटी। जब LDDV पे इमेज बनानी हो तो ऑब्जेक्ट को ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखना, इन्फिनिटी पे इमेज बनानी हो तो ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम बात करेंगे माइक्रोस्कोप की। भाई साहब टेंशन मत लो, रे डायग्राम देखकर घबराना नहीं है, चाहे उतना बड़ा रे डायग्राम हो आराम से क्लियर कर देंगे। देखो माइक्रोस्कोप क्या है, सिंपल सा एक सिंपल सा कॉन्वेक्स लेंस है, एक कॉन्वेक्स लेंस, इसमें हमने फ्रेम लगा दी है, इसको ऐसे देख के पढ़ते हैं, ठीक है। तो यही क्या है, माइक्रोस्कोप है। अब हम जब भी हम कहते हैं ना माइक्रोस्कोप, तो हमें वही वाला माइक्रोस्कोप याद आता है जो केमिस्ट्री की लैब में, बायो की लैब में रखा होता है, है ना, बायो की लैब में। क्लियर है? तो वो Compound Microscope है और हमें कौन सा पढ़ना है पहले, Simple microscope. तो Simple microscope एक सिंपल से कॉन्वेक्स लेंस से ही कह दिया जाता है। इसका काम होता है कि बारीक बारीक अक्षर लिखें तो बस वो पढ़ लें अपन, उसको हमने क्या बोला, Simple microscope. क्लियर है? Now it is just a convex lens with short focal length held close to eye. ठीक है, अब ये हमसे Optical instrument में क्या पूछा जाता है कि Simple microscope, Compound Microscope की मैग्नीफाइंग पावर क्या है, मतलब कितने गुना बड़ी इमेज ये बना सकता है। क्लियर है? तो इसके लिए पहले हमें रे डायग्राम बनाना होता है। तो रे डायग्राम हम बनाएंगे, लेकिन इमेज कितनी जगह बनानी है, दो जगह पे, least distance of distinct vision और इन्फिनिटी। तो ये केस है least distance of distinct vision वाला। देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि ये हमारे पास सबसे पहले देखो क्या करेंगे, ये एक मेरे पास ये लेंस होगा, ये लेंस बना दिया, ठीक है। ये इस लेंस की फोकल लेंथ, ये इस लेंस की फोकल लेंथ, ये ऑब्जेक्ट रख दिया, देखो ऑप्टिकल सेंटर और लेंस के बीच में, फोकस के बीच में। ये देखो एक लाइट रे सीधे गई, फोकस से पास हुई, दूसरी लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से, इनको पीछे खींच दिया, जहां पे मिल जाएगी वहीं पे इमेज बन जाएगी। बस यही हमने इसके अंदर करा है, देखो यही हमने इसके अंदर किया है, ठीक है। बताओ कोई दिक्कत नहीं। यहां पर देखना जरा, जहां पे ऑब्जेक्ट रखा है उसको हमने AB नाम दिया, ये इमेज जो मिल गई यहां पे हमने इसको A1 B1 नाम दे दिया। क्लियर है? अभी मैग्नीफाइंग पावर या मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला होता है एंगल मेड बाय, ये रेशियो है, क्या है मैग्नीफिकेशन, क्या है ratio, angle made by image on eye. Image ने आंखों पे कितना एंगल बनाया, भाई ये लाइट हमारी आंखों में ही तो जाएंगी, इमेज ने आंखों पे कितना एंगल बनाया, angle made by image on eye upon object ने आंखों पे कितना एंगल बनाया। लेकिन ऑब्जेक्ट का एंगल कहां से देखना है, जब ऑब्जेक्ट LDDV पे रखा हो, least distance of distinct vision पे रखा हो। मतलब देखो इमेज ने आंखों पे कितना एंगल बनाया, देखो इमेज की लाइट देखो ये आ रही है, ठीक है। तो इमेज ने आंखों पे एंगल बनाया लेट से बीटा, कितना एंगल, बीटा, ठीक है। ये देखो, ये देखा, क्लियर है। ऑब्जेक्ट ने आंखों पे कितना एंगल बनाया, तो हमने कहा कि ऑब्जेक्ट का एंगल देखना तो है, लेकिन ऑब्जेक्ट को कहां पे रख के देखना है, LDDV पे। तो ये जो इमेज जो बन रही है भाई साहब, हम लेंस से कहां देखेंगे, जहां पे हम एकदम साफ देखें, तो इस डिस्टेंस को हम बोलते हैं LDDV। तो ये डिस्टेंस पे ये वो डिस्टेंस है जहां पे एकदम इमेज क्लियर बन रही है। तो हमने क्या करा, ऑब्जेक्ट को यहां पे रख करके जो एंगल बनाया अपनी आंखों पे, उसको हमने कहा कि सर ये जो एंगल है, इस एंगल को हम कहते हैं अल्फा। क्या बोलते हैं? अल्फा। ठीक है, ये एंगल किससे बन रहा है? ये एंगल ऑब्जेक्ट से आने वाली लाइट रे से बन रहा है, लेकिन ऑब्जेक्ट को कहां रख के एंगल बनाना है? LDDB पे। तो ये LDDB वाली दूरी है, यहीं पे रख के हमने बना दिया। इस पॉइंट को अलग से नाम दे दिया, इसका नाम हो गया A2, A2 B1। Clear है ना? तो अभी आपको बताओ मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या, इमेज ने आंखों पे कितना एंगल बनाया बीटा, अपॉन ऑब्जेक्ट ने आंखों पे कितना एंगल बनाया अल्फा। लेकिन ऑब्जेक्ट का एंगल कहां से देखना है? Least distance of distinct vision से। ठीक है, तो देखो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला हो गया बीटा अपॉन अल्फा। जब एंगल बहुत छोटा होता है तो बीटा की कैलकुलेशन हम करते हैं tan beta upon tan alpha से। तो इसी डायग्राम में हमें tan beta और tan alpha की वैल्यू निकालनी है। क्या करेंगे, देखो tan beta की वैल्यू के लिए हमने क्या करा, ध्यान से देखो, कुछ नहीं करा, ये ट्रायंगल देखो, छोटा वाला ट्रायंगल, इसमें हमने वर्क कर दिया, छोटा वाला ट्रायंगल। तो छोटा वाला ट्रायंगल देखो कौन सा है, ABO, optical centre O। तो ABO में हमने वर्क करा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, इसमें वर्क करा तो AB upon BO ये बन गया। ठीक, चलिए इसके बाद tan alpha के लिए कौन से ट्रायंगल में वर्क करना है, देखो जरा ये वाले ट्रायंगल में, ये वाले में, ये क्या है, ये देखो ये क्या है, ये अल्फा एंगल बन रहा है, तो इसके लिए क्या बनेगा A2B1 upon B1O, perpendicular upon base, tan का फॉर्मूला ये होता है। चलिए ठीक है, लेकिन हम ये भी तो देख रहे हैं, यहाँ पे देख लो आपको क्लियर हो जाएगा कि जो AB और A2B1 है, इन दोनों की हाइट तो सेम है। तो हमने क्या करा कि यहाँ पर देखो A2B1 और AB दोनों को हमने सेम रखा, तो इस A2B1 की जगह क्या लिख सके हम, AB। तो tan alpha की वैल्यू ये आ गई AB upon B1O। इसके बाद मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है m is equal to tan beta upon tan alpha, ये होता है। तो हमने tan beta की वैल्यू ये रही upon tan alpha, tan alpha की वैल्यू से डिवाइड करेंगे तो पलट के ये ऊपर चला जाएगा, तो ये चला गया ऊपर। ठीक, इस AB से AB को काट दिया, क्या बचा B1O upon BO। ध्यान से देखो B1O upon BO, ध्यान से देखना B1 पे क्या बन रही है, B1 पे तो इमेज बन रही है, B1 पे क्या बन रही है, B1 पे तो इमेज बन रही है, और इमेज कितनी दूरी पे बनती है, least distance of distinct vision. तो हमने B1O को क्या लिखा, -d। इसी प्रकार से B पे क्या रखा है, B पे ऑब्जेक्ट रखा है, लेफ्ट में रखा है तो -u, left में इसलिए माइनस साइन लगाया, तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या बन गया, -d upon minus u, minus से माइनस कट गया, तो क्या बचा d upon you. अब ये जो फॉर्मूला आया है इसमें लेंस के बारे में, लेंस की फोकल लेंथ वगैरह के बारे में कुछ भी नहीं बताया, तो क्या करा गया, तो हमने यहाँ पर इस d upon you की वैल्यू को लेंस की फोकल लेंथ के टर्म में निकाला। तो हमने यहाँ पे बनाया केस 1 LDDB के लिए है, लेंस फॉर्मूला लगाएंगे, 1 upon F is equal to 1 upon V minus 1 upon U। इसके बाद हमें पता है कि जो v image है वो d distance से बन रही है माइनस डी पे, तो माइनस डी ले लिया। ऑब्जेक्ट जो है ये भी लेफ्ट में रखा है तो माइनस you ले लिया। हमने क्या करा, यहाँ पे इन वैल्यूज को पुट करा, ऊपर नीचे दोनों साइड d का मल्टीप्लाई कर दिया क्योंकि हमें d upon you की वैल्यू चाहिए। तो d upon, तो यहां से कट जाएगा, माइनस वन बचा, d upon you की वैल्यू जो आ गई वो ये आ गई। इस वैल्यू को उठा के इस इक्वेशन में पुट कर दिया तो m is equal to 1 plus d upon F आ गया। तो ये जो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला मिला ये least distance of distinct vision पे मिला है। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अभी आपको अगर मैग्निफिकेशन निकालनी हो इन्फिनिटी पे, तो इन्फिनिटी के लिए ऑब्जेक्ट कहाँ रखना है, फोकस पे। तो इन्फिनिटी की अगर हम बात करेंगे तो आप देख रहे हो m is equal to d upon u होता है ना, तो इन्फिनिटी के लिए ऑब्जेक्ट कहाँ होना चाहिए, फोकस पे। तो u की जगह आप लिख दिया f, तो इन्फिनिटी के लिए फॉर्मूला आ गया d upon F, ठीक है। और जो आपने डायग्राम देख रहे हो, इस डायग्राम में बस कुछ भी नहीं है। ये जो ऑब्जेक्ट जो है इस बार हमने फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में ना रखते हुए फोकस पे रख दिया, तो इससे जाने वाली लाइट रे एकदम पैरेलल हो गई, बस यही रे डायग्राम हो गया, ठीक। ये एंगल बन गया बीटा। बस ये दिखाना है आपको। उम्मीद करूंगा ये आपको माइक्रोस्कोप, Simple microscope समझ में आया होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अभी हम आगे बढ़ेंगे Compound Microscope की ओर। Compound Microscope का डायग्राम वायग्राम बड़ा है, लेकिन आपको टेंशन नहीं लेना है। Compound Microscope में क्या होता है, दो लेंस होते हैं। एक लेंस ऑब्जेक्टिव लेंस है, ये ऑब्जेक्ट से आने वाली लाइट रे इसमें घुसती है। इसके बाद जो भी इमेज बनी, जैसे कि यहां पे जो भी इमेज बनी, ये पहला लेंस है जिसको हम ऑब्जेक्टिव लेंस बोलते हैं, ये ऑब्जेक्ट के ऊपर रखा होता है, ठीक है। उसके बाद इसी पाइप में एक दूसरा लेंस फिक्स होता है, क्लियर है। अब ये दूसरा लेंस क्या करता है कि ये पहले लेंस की जो इमेज बनी है इसको बड़ा करके बताता है, इसको बड़ा करके बताता है, ठीक है। बस ये Compound Microscope का काम है। वो लेंस जो ऑब्जेक्ट के ऊपर रखा होता है उसको ऑब्जेक्टिव लेंस बोलते हैं। वो लेंस जिसपे हम अपनी आंख रख के देखते हैं इसको हम आईपीस बोलते हैं, और यही फाइनल इमेज बनाता है। इसमें आपको एक बात याद रखनी है कि आईपीस की फोकल लेंथ ऑब्जेक्टिव लेंस की फोकल लेंथ से बड़ी होती है, ठीक है। बस एलडीटीवी के लिए ऑब्जेक्ट आपका ऑप्टिकल सेंटर ऑफ फोकल length के बीच में होने वाला है। डायग्राम कैसे बनाते हैं, चलो एक एक करके समझते हैं। पहला, ऑब्जेक्ट के सामने ये ऑब्जेक्टिव लेंस, ये अपनी इमेज बनाएगा, इसी इमेज को बड़ा करके बना देगा कौन, दूसरा वाला आईपीस लेंस, ठीक है ना। तो देखो सबसे पहला काम क्या करा, सबसे पहला काम कुछ नहीं, ये मेरे पास एक कॉन्वेक्स लेंस है। इसके बाद ये मैंने यहां पर एक ऑब्जेक्ट रख दिया, इस ऑब्जेक्ट का नाम ए बी हो गया। एक लाइट रे सीधे आई, फोकस से पास हुई, दूसरी लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से, ये बन गई इमेज, इसका नाम हो गया A1 B1, ठीक है सर, समझ में आ गया। इसके बाद इस इमेज को मैग्नीफाई कौन करेगा, दूसरा लेंस, बड़ा लेंस। लेकिन उसके लिए जरूरी क्या है कि ये वाला जो लेंस, ये जो इमेज बन रही है, अपन दूसरा लेंस पता है कहां लगाएंगे, दूसरा लेंस ऐसे रखना है अपन को बड़ा वाला कि इस लेंस की जो फोकल लेंथ है जैसे कि इसको हमने नाम दिया FE, eyepiece की फोकल लेंथ FE। तो जो ऑब्जेक्ट है ना ये A1 B1, इसके लिए तो ये ऑब्जेक्ट ही होगा, तो इसको A1 B1 को इसकी फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में आना चाहिए, तभी बड़ी इमेज बनेगी। तो देखो वही काम हम यहाँ पे करते हैं, मैं स्टेप बाय स्टेप समझा रहा हूं, स्टेप बाय स्टेप। तो हमने क्या करा कि दूसरा वाला लेंस जो कि देखो बड़ा है, आईपीस हमने इसको बोला, इसके फोकल लेंथ हमने करीब यहां मान ली, ठीक है, इसकी फोकस, इसको हमने नाम दिया FO, FO। अब एक लाइट रे कैसे जाएगी सीधे, और कहां से बात देखो जितनी बड़ी FE यहां पे दिखाई उतनी बड़ी यहां पे, कहां से जाएगी, लेट से यहां से। दूसरी लाइट रे कहां से, ऑप्टिकल सेंटर से। इन दोनों को पीछे रिट्रेस कर दिया, जहां पे मिलेगी वहीं पे इमेज बन गई, तो इमेज हम यहां पे बना देंगे, ठीक है। चलिए ध्यान देंगे तो देखो ये मैंने ऐसा ही कर दिया, बन गई इमेज। अब एंगल वेंगल देख लेते हैं, तो देखो इमेज से आने वाली लाइट रे का एंगल बीटा, इमेज से आने वाली लाइट रे का एंगल कौन सा, बीटा। देखो तो इमेज है A2 B2, ये जहां पे मिली A2 B2 image बन गई, तो इमेज से आने वाली लाइट रे का एंगल बीटा। और ऑब्जेक्ट से, ऑब्जेक्ट कौन है सर, ऑब्जेक्ट तो AB है, ऑब्जेक्ट कौन है, ऑब्जेक्ट AB है। ऑब्जेक्ट से आंखों पर, मतलब आईपीस, हम माइक्रोस्कोप में आईपीस पे ही आंख रख लेते हैं, इसलिए मान लेते हैं कि आंख हमारी यहीं पे है। तो ऑब्जेक्ट से आंखों पर आने वाली लाइट रे जो एंगल बना रही है उसको हमने नाम दिया अल्फा, और इस अल्फा को डायग्राम के साइड में हम बता देते हैं, नहीं तो यहीं पे गिचर मिचर सब खिचड़ी पक जाएगी आपकी, है ना। अच्छा, तो ऑब्जेक्ट से हमारी आंखों पर कितना एंगल बनना चाहिए, अल्फा। लेकिन ऑब्जेक्ट कहां रखा होना चाहिए सर, ऑब्जेक्ट रखा होना चाहिए least distance of distinct vision पे, तो डी डिस्टेंस पे। बीटा आपने यहां दिखा दिया, अल्फा साइड में दिखा दिया। बताओ जरा क्लियर है? ऑब्जेक्ट से आंखों पे जो एंगल बना अल्फा, कितनी दूरी पे ऑब्जेक्ट होना चाहिए, कब तब मानेंगे अल्फा, जब object least distance of distinct vision पे रखा हो। बस ये डायग्राम देखो, अभी आपको यहां पर बना हुआ मिल गया, कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर है। ये FO बता दिया, यहाँ पे ये AB है, ये A1 B1, final image A2 B2। बस अब कोई दिक्कत वाली बातें नहीं है। अब तो फिर से ट्राइंगल ढूंढो, इस ट्राइंगल में वर्क करेंगे, ये tan beta के लिए छोटे वाले ट्राइंगल में, ये इस ट्राइंगल में वर्क करा, क्या रखा A1 B1 upon B1 E, ठीक है। क्या रखा, ये देखो ये लिखा है A1 B1, ठीक है, A1 और ये क्या है आईपी से तो BE, A1 B1 upon B1 E, perpendicular upon base. अब अल्फा के लिए क्या करा, अल्फा के लिए अलग से दिखाया, AB angle made by object on I, ये आई ई पॉइंट पे है, अल्फा कितनी डिस्टेंस पे डी, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर क्या है AB और बेस क्या है डी, ठीक है, दिखा दिया। फिर से tan beta upon tan alpha करा, तो tan beta upon tan alpha अपन करेंगे, ध्यान से देखना, तो tan beta की value A1 B1 upon B1 E, ठीक, tan alpha की वैल्यू AB upon D पलट गई तो D upon AB आ गई, ठीक है। इसके बाद सर हमने ऐसा करा कि AB को इसके नीचे खिसका दिया, खिसका सकते हैं, खिसका सकते हैं, ठीक है, AB को इसके नीचे और इसको इसके नीचे। तो ऐसा करने से क्या हुआ कि A1 B1, तो ये पहला जो ऑब्जेक्टिव लेंस देख रहे हो, ऑब्जेक्टिव लेंस ध्यान से देखो, ये जो ऑब्जेक्टिव लेंस ने इमेज कौन सी बनाई, A1 B1, तो A1 B1 जो है ऑब्जेक्टिव लेंस की इमेज है, तो height of image upon AB क्या है, ऑब्जेक्टिव के लेंस के लिए ऑब्जेक्ट, तो height of image upon height of object होता है मैग्निफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस। इसी प्रकार से फॉर्मूला होता है मैग्निफिकेशन का, image distance upon object distance. तो फाइनल इमेज कहां बन रही है, आईपीस की डी डिस्टेंस पे, कहां बन रही है, डी डिस्टेंस पे। और ऑब्जेक्ट कहां रखा है, देखो जरा, ये जो A1 B1 है ये आईपीस के लिए क्या है, ऑब्जेक्ट, तो you distance पे, मतलब माइनस डी और माइनस you left में है। तो हमने इसकी जगह क्या लिखा, magnification image distance upon object distance. तो ये हो गया मैग्निफिकेशन बाय आईपीस। ये एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला हो गया मैग्निफिकेशन का, ठीक है। MO की जगह हमने क्या पुट करा, वही देखो, image distance upon object distance. तो अगर हम ऑब्जेक्ट की बात करें, ये ऑब्जेक्टिव लेंस की, तो इस लेंस की इमेज कहां बन रही है, ये देखो A1 B1 में बन रही है, VO, ये देखो ये ऑब्जेक्टिव लेंस और B1 में बन रही है इमेज, तो VO right में तो प्लस ले लिया। अच्छा, image distance upon object distance, ये तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला है, चलिए ठीक है। तो UO, अब देखना इमेज डिस्टेंस अपॉन इसका ऑब्जेक्ट कहां है, UO distance पे है ना, तो मैग्निफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव लेंस का ये भी फॉर्मूला हो गया, image distance upon object distance, ठीक है। जो चीज राइट में उसको पॉजिटिव, जो लेफ्ट में उसको नेगेटिव। मैग्निफिकेशन बाय आईपीस, तो आईपीस का जो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या हो गया, इमेज बन रही है माइनस डी डिस्टेंस पे और आईपीस का ऑब्जेक्ट रखा है माइनस you distance पे, तो ये बन गया minus D upon minus U. अब ध्यान से देखो जरा, ध्यान से देखो, हमने क्या करा कि माइनस से माइनस साइन कट कर दिया, तो फाइनल फॉर्मूला मैग्निफिकेशन का ये बन गया minus V upon U into D upon UE। लेकिन इस फॉर्मूले में क्या हो रहा है बच्चों कि लेंस के बारे में कोई जानकारी नहीं दी जा रही कि लेंस की फोकल लेंथ वगैरह कितनी होना चाहिए। तो हमने क्या करा कि इस D upon UE की वैल्यू को रिप्लेस करने चाह रहा है, ठीक है। तो देखो, तो केस 1 इमेज एट LDDB, तो लीस्ट डिस्टेंस डिस्टेंस विजन पे इमेज बन रही है, तो फिर से अब फाइनल इमेज कौन बना रहा है, आईपीस, तो लेंस फॉर्मूला लगाएंगे आईपीस के लिए। देखो फोकल लेंथ तो हमेशा कॉन्वेक्स लेंस की पॉजिटिव होती है, तो उसमें तो कुछ करा नहीं। VE की जगह माइनस डी, UE की जगह जो फाइनल ऑब्जेक्ट है वो तो लेफ्ट में ही रखा है ना, ये देखो UE हमने इसको बोला, ठीक है, तो माइनस का U, इस प्रकार से ये बना कुछ इस तरीके से। D का मल्टीप्लाई कर दिया, D upon UE की वैल्यू किसकी, D upon UE की वैल्यू अपन यहां से निकालेंगे, जो कि वैल्यू अपनी कुछ इस प्रकार से आ जाएगी। देखो जरा ध्यान से, ये वैल्यू आ गई और इसी वैल्यू को उठा के हमने इक्वेशन नंबर 4 में पुट कर दी, तो मैग्निफिकेशन का ये फॉर्मूला निकल आया, ठीक है। इसके बाद देखो तो ये LDDB पे इतनी मैग्निफिकेशन होगी। फाइनल इमेज जब इंफिनिटी पे बन रही होगी, जिसको हमने केस 2 माना, तो UE की जगह बस क्या रख देंगे, FE। तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला इक्वेशन नंबर 4 से ये आ जाएगा। जब फाइनल इमेज बनाई जाती है तो क्या करते हैं कि ये जो A1 B1 बन रहा है ना, इसको इस लेंस की फोकल लेंथ पे रखेंगे, FE distance पे, कितनी focal length of this lens. तो एक लाइट रे सीधे जाएगी ऐसे, एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर से इस तरीके से। ये लाइट कभी मीट नहीं करना चाहिए, एक लाइट रे इस प्रकार से और एक लाइट रे इस प्रकार से, बस ये हो गया FE। बताओ ये बन गई इंफिनिटी पे इमेज। उम्मीद कर रहा हूं आपको आराम आराम से समझ में आ रहा होगा। इसमें थोड़ा सा अजम्पशन है, जैसे आपसे कई बार पूछ लिया जाता है कि सर लेंथ ऑफ ट्यूब के टर्म्स में अगर हमें मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लिखना हो तो क्या करेंगे। बड़ी सिंपल सी बात है कि देखो ये मेरे पास ऑब्जेक्टिव लेंस है, अब मान के चलो कि ऑब्जेक्टिव लेंस की जो इमेज है वो यहां बनी, कितनी डिस्टेंस मानी गई, VO distance पे, और इन दोनों लेंस के बीच की जो दूरी है इसी को हम बोलते हैं लेंथ ऑफ ट्यूब। तो इसका मतलब है VO की वैल्यू लगभग लगभग L के बराबर हो गई, ठीक है, एक अजम्पशन। दूसरा अजम्पशन जो है, जैसे मान के चलो जो ऑब्जेक्ट आपने फोकस के अगर लगभग पास में ही रखा है, तो हम ऐसा बोल सकते हैं ना कि UO की जगह पे हम माइनस का FO बोल सकते हैं ना, UO की जगह पे डिस्टेंस के बात करें तो माइनस का FO बोल सकते हैं। तो इसको हम क्या बोलेंगे, हम ऐसा बोलेंगे कि माइनस VO upon UO था ना, तो माइनस VO की जगह आ गया, VO की जगह आ गया L और UO की जगह आ गया माइनस का FO, minus से माइनस साइन कैंसिल हो जाएगा, तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लेंथ ऑफ ट्यूब के टर्म्स में इतना आ जाएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे हम बढ़ेंगे और Astronomical Telescope के बारे में पढ़ेंगे। तो आपको समझना है Astronomical Telescope ऐसा डिवाइस है जिसका काम होता है जैसे मून की सरफेस है या कोई भी दूर लोकेटेड ऑब्जेक्ट है उसकी इमेज को मैग्नीफाई करके बताना। देखो इसमें क्या होता है, इसमें भी दो लेंस होते हैं। अब आपको समझना है कि इसमें दो लेंस कैसे होते हैं। तो पहला वाला लेंस होता है बड़ा, ताकि ज्यादा से ज्यादा लाइट रे को कलेक्ट कर सके, है ना, और दूसरा वाला लेंस छोटा होता है। अब एक्चुअल में क्या है कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो बहुत दूर रखा है वो इन्फिनिटी मान सकते हैं, तो इन्फिनिटी से लाइट रे आ रही है तो वो एक दूसरे के पैरेलल आएंगे। तो ऑप्टिकल सेंटर से पास होने वाली लाइट रे सीधी चली गई, यहां से लाइट रे आई वो इस तरह से बेंड हो गई, तो यहाँ पे बन गई किसी प्लेनेट या फिर किसी हेवनली बॉडी की इमेज। इसको हम नाम दे दिया A1 B1। Object से आने वाली लाइट रे का एंगल अल्फा, ये एंगल भी हो गया अगर अल्फा, ठीक है। अब दूसरा वाला जो लेंस लेंगे, अगर हमें इसकी बड़ी इमेज बनानी है तो दूसरा वाला लेंस कैसे लेंगे, ऐसे कि इस दूसरे वाले लेंस की फोकल लेंथ जो है ये इसकी फोकल लेंथ और इसके ऑप्टिकल सेंटर के बीच में आ जाइए। तो एक लाइट रे जाएगी सीधे ठीक है, और इसको यहां पे जहां भी मिले इसको मिला देंगे और ये बन गई फाइनल इमेज। जब भी ये बन गई फाइनल इमेज, इसका एंगल हो जाएगा बीटा। अच्छा, टेलीस्कोप में LDTV का कोई रट्टा नहीं है कि एंगल कहां से लेना है। टेलीस्कोप में तो बहुत सिंपल सी बात है, angle made by image on eye upon angle made by object on eye. अच्छा, दो ट्रायंगल में वर्क करेंगे, एक ट्रायंगल ये A1 B1 E और एक ट्रायंगल A1 B1 O, बस perpendicular upon base, perpendicular base upon लगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस लगाओ और आंसर पाओ। देखो क्या करा, इसमें परपेंडिकुलर अपॉन बेस लगाया, अल्फा के लिए परपेंडिकुलर अपॉन बेस लगाया, ठीक है। इसके बाद इसको सॉल्व करा तो आंसर क्या आया, B1O upon B1E। B1O समझना, B1O, कचड़ा हटा दें यहां से। देखो B1O को हम क्या बोलेंगे सर, देख लेते हैं एक बार। B1 B1 कहां है, देखो ये B1 है और ये O है, तो ऑब्जेक्टिव लेंस की इमेज बन रही है इस दूरी पे, ठीक है, तो हम इसको VO बोल सकते हैं। और आप ये भी तो देख रहे हैं कि सभी लाइट रे आके यहीं पे फोकस हो रही हैं, तो इसी दूरी को हम FO भी बोलते हैं। तो आप ये देखो, इसको हमने B1O को हमने क्या लिख दिया, FO। अब B1E, B1 से लेकर के E तक की डिस्टेंस, ये क्या है, ये B1 जो है, जो पहले लेंस के लिए इमेज है वो दूसरे लेंस के लिए क्या है, ऑब्जेक्ट है, तो उसको हमने लिखा UE, लेकिन ये इस आईपीस के लेफ्ट में इसलिए माइनस UE लिखा। तो मैग्निफिकेशन का ये फॉर्मूला आ गया। तो इक्वेशन का बन गई m is equal to minus FO upon UE, clear. Now इसके बाद अगर इमेज इंफिनिटी पे बनानी है तो UE की जगह पे ऑब्जेक्ट कहाँ होना चाहिए, आईपीस की फोकल लेंथ पे, तो UE की जगह FE रख दिया। तो फॉर्मूला बन गया इंफिनिटी के लिए, इंफिनिटी के लिए फॉर्मूला बन गया माइनस FO upon UE। लेकिन इसी फॉर्मूले में हम LDDV पर अगर इमेज बनाना चाहते हैं तो क्या करेंगे, ये जो 1 अपॉन UE आप देख रहे हो, माइनस 1 अपॉन UE, या सिंपल 1 अपॉन UE की वैल्यू अगर हम निकाल लें और इस इक्वेशन में पुट कर दें तो अपन को आंसर मिल जाएगा। तो हमने क्या करा, बस फिर से वही लेंस फॉर्मूला लगाया, ठीक, आईपीस के लिए V की जगह माइनस डी पुट करा, UE की जगह माइनस UE put करा और यहाँ से 1 अपॉन UE की वैल्यू हमने ये निकाल ली। और इस वैल्यू को निकालने के बाद हमने क्या करा कि ये जो आप देख रहे थे ना इक्वेशन नंबर हमने कौन सी बनाई थी, ये जो इक्वेशन नंबर हमने सेकंड बनाई थी, इसी में ले जा करके पुट कर दी, क्लियर। और यहां से इक्वेशन बन गई, ये 1 अपॉन UE की वैल्यू है, क्लियर है। अब देखो यहां पर हमने क्या करा, FE और कॉमन ले लिया, FE common लेते हैं तो FE में FE का डिवाइड होगा तभी तो FE common आएगा, D में FE का डिवाइड होगा तभी तो FE common आ सकता है, तो इस FE को हमने पलट के ऊपर भेज दिया, तो कॉमन लेने के बाद फाइनल स्टेप हमारे पास ये आ गया, क्लियर है। तो Astronomical Telescope की ये least distance of distinct vision पे ये मैग्निफिकेशन आ गई। अच्छा, लेंथ ऑफ टेलीस्कोप निकालने के लिए बस वही बात करी जाती है कि दोनों लेंस जो है इनके बीच की टोटल डिस्टेंस है क्या है, VO और ये UE, इन दोनों डिस्टेंस के मैग्नीट्यूड को जोड़ दो, ये मिल जाएगी लेंथ ऑफ ट्यूब। क्लियर है? जहां पे VO है वहीं पे टेलीस्कोप का FO यानी कि फोकल लेंथ ऑफ लेंस होती है, तो आप इन दोनों जोड़ दो, आपको लेंथ मिल जाएगी। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अभी तक हम जो पढ़ रहे थे वो थे रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप, है ना। इसके बाद अभी हम पढ़ेंगे रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप। लेंस थे तो उसमें रिफ्रैक्शन हो रहा था, अभी इसमें मिरर का इस्तेमाल करके रिफ्लेक्शन होता है। तो एक्चुअल में क्या होता है मैं आपको बता दूं, कुछ कमियां हैं रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप में, उनको ओवरकम करने के लिए रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप का इस्तेमाल करा जाता है। रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप जो होते हैं इनमें ऑब्जेक्टिव के तौर पे मिरर का यूज करते हैं। किसका? मिरर का। इनमें इमेज फॉर्मेशन का सीधा सा फंडा क्या है, लाइट रे आएंगी, मिरर में टकराएंगी, इसके बाद ये यहां से रिफ्लेक्ट होके सेकेंडरी मिरर में टकराएंगी और ये दोनों लाइट एक आई पीस से पास होंगी और उसके बाद फाइनल इमेज बनेगी। क्लियर है? ये होता है cassegranian Telescope, जिसको हम रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप भी कहते हैं। हार्डली कोई क्वेश्चन ही इसमें पूछा जाता है। इनके रिफ्लेक्टिंग और रिफ्रैक्टिंग में जो मेजर डिफरेंस है वो जरूर पूछा जाता है। देखो इसके बाद Newtonion Telescope है। Newtonion Telescope में भी क्या है, सीधे लाइट रे आई, ये आपके पास एक मिरर है, ये लाइट रे इकट्ठी हुई, प्लेन मिरर पे जाके टकराई, उसके बाद इस कॉन्वेक्स लेंस से इनको पास करा जाएगा और फिर यहाँ पर इमेज बन जाएगी। अब सवाल ये उठता है कि इन दोनों टेलीस्कोप के बीच में क्या डिफरेंस है, रिफ्रैक्टिंग और रिफ्लेक्टिंग के बीच में। देखो मेजर डिफरेंस ये है कि सबसे पहले तो रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप जो होते हैं, जो हमने बाद में पढ़े है ना, रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप में किसी प्रकार का क्रोमेटिक एबेरेशन नहीं होता, मतलब जो इमेज बनती है वो एक ही कलर की बनती है। जबकि रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप, लेंस वाले टेलीस्कोप में क्या होता है, मल्टीपल कलर की इमेज बनने लगती है। कारण उसका कि जब वो लेंस के ऊपर वाले पार्ट से पास होते हैं तो ऊपर वाला पार्ट जो है प्रिज्म की तरह एक्ट करता है और लाइट को डिस्पर्स कर देता है अलग अलग कलर में, तो इसको हम बोलते हैं क्रोमेटिक एबेरेशन। तो एक्चुअल में क्या है कि रिफ्रैक्टिंग लेंस वाले टेलीस्कोप में क्रोमेटिक एबेरेशन पाई जाती है, जो कि मिरर वाले में नहीं पाई जाती है, है ना। तो रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप ये वाले केस में इससे आगे है। स्फेरिकल एबेरेशन, इसका मतलब ये होता है कि लेंस क्योंकि बड़े फोकल लेंथ का होता है एक्चुअल में, तो उसमें क्या होता है कि एक कभी कभी बड़े साइज के लेंस होने के कारण से एक पॉइंट पे सारी की सारी लाइट इकट्ठी नहीं हो पाती, जिसके कारण से एक से ज्यादा इमेजेस भी बनने लगती हैं। इसको हम बोलते हैं स्फेरिकल एबेरेशन। तो इसमें तो मिरर का यूज होता है तो वो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। क्लियर। इसके बाद क्या है कि रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप की जो इमेज है ये रिफ्रैक्टिंग से ब्राइटर होती है, तो ये बात आपको समझना है। और ये जो डिफरेंस है कई बार पूछे गए हैं। उम्मीद करूंगा ये आपको लेक्चर समझ में आया होगा। कमेंट सेक्शन में आप मुझे लिख करके बताना कि सर सारी वीडियोस लेकर के आओ तो लाइन लगा देंगे, झड़ी लगा देंगे, लेकिन आपके लिए सब कुछ बहुत बढ़िया लेकर के आएंगे। कमेंट सेक्शन में आपका इंतजार कर रहा हूं। Thank you so much guys, thanks a lot, see you again in the next video, thank you.